हाई दोस्तो असलाम अलेकुम आज मैं आप लोगों के साथ चिकन स्प्रिंग रोल की रेसिपी शेयर करकें और उसके साथ में हम इसकी शीट्स भी बनाएंगे किस तरीके से हम गभार में बना के आसानी से इस्तमाल कर सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं जरूर ट्राइ कीज़ें चलिए फिर रेसेपी शुरू करते हैं एक कटोरी हमें घेव का आटा लेना है दो कटोरी माइदे के आटा लेंगे दो चमच हमें कॉम्फरान लेना है नमक लेंगे स्वाथ के अनुसार और सारी चीज़ों को मिला के पानी में आटा जुन के लेंगे उसके बाद मैं आटा जुनने के बाद इसमें तेल एट करेंगे दो चमच और आटे को अच्छे से गुन के लेना है देखे जिस तरीके से मैं गुंड रही हूँ फिर इसके हमें गोले करते जाने हैं छोटे चोटे और फिर प्पड़े से धाक्के रखेंगे क्यूंकि यह गोले करकमने होने चाहिए इस तरीके से फिर हम इसे बेलेंगे मैं चावल का आटा इस्तमाल कर रहे हूँ और इस तरीके से हम बेलते जाएंगे छोटी छोटी रोटी है करनी है हमें फिर उसके बाद में हम रोटी के ओपर थोड़ा सा आटा थोड़ा सा तेल और इसके उपर और एक रोटी रखते जाएंगे देखे मैं तीन का सैट बना रही हूँ फिर इस तरीके से बनाने के बाद इसे सुक्याटे से हम अच्छे से बेल के लेंगे लंबा बेलने आपको बड़ा करना है रोटी को उसके बाद मैं इसे प्लेट में रखेंगे अभी तवे में हम रोटी डालेंगे बस इसे जल्दी यल्दी पलटते जाना है और रोटीों को निकालते जाना है देख रहे हैं आप पैसे हमारी शीट्स निकार रहे है और काफी बहुत ही अच्छे बनते हैं ये इसे क्या होता है वो कड़क ने होता है गीला करके रखे कपड़े को फिर हम अंदर की स्ट्रफिंग बनाएंगे यहां पर अध्रक लसन हरी मिर्ची का पेस लेंगे दो चमच यह मसाले का पानी इस्तमाल करेंगे थोड़ा सा नमक लेंगे सौत के अनुसार एक क्यूप लेना हमें और चिकन लेंगे फाफ केजी एक बरतन में हम सारी चीजे डाल देंगे आपको दीमी आज में इसे अच्छे से पका के लेना है ड़कन से ढाग के चिकन को पानी इस्तवालने करेंगे उसके बाद मैं देखे चिकन पके तयार है और इसे बारिक बारिक टुक्डों में आपको कट करना है चाहे तो आप चम्मस से भी कर सकते इस तरीके से या फिर हाथ से कर सकते बारिक टुक्डे अभी कुछ चीजे में आपको दिखाती हूँ हमें लेना एक प्यास इसे लंबा लंबा कट करेंगे पत्ता गोभी लेंगे एक कटोरी और शिमला मिर्च लेंगे एक हरी मिर्ची लेंगे पाच इसे चॉप कट करना है आपको धनिया पाउडर हाफ टीसपून जीरा पाउडर ह और हल्दी पाउडर हाफ टीसपून नमक लेंगे स्वाट के अनुसार सुकी मिर्च का पाउडर लेने हैं आपको एक चमच ब्लैक पेपर पाउडर लेंगे हाफ टीसपून और कबाब का मसाला लेंगे वन टीसपून पैन रखेंगे गैस के उपर इसमें तेल थोड़ा सा ह डालना है प्यास डालके कच्छा पका पकाएंगे फिर मिर्ची शिम्ला मिर्ची एट करेंगे नमक एट करेंगे पत्ता को भी डालेंगे और सुके मसाले आपको सारे डालने देखे अच्छे से मिक्स करके लेना है सारी चीजों को बाद में इसमें चिकन एट कर देंगे हमारे अंदर की स्टफिंग बनके तयार है रोल की अभी हम रोल को कट करेंगे देखे पटियों को हमें किनारे किनारों से cut करना है इस तरीके से अप मेजर मेंट के हिसाब से cut कर सकते इस तरीके से हमें cut करते जाना है आप इस पट्तियों को जरूर ट्राय कीजिए शिट्स को बहुत अच्छे बनते और काफी क्रिस्पी भी बनते तो आप इसे डब्बे में भरके भी फ्रीज कर सकते देखे अभी हम रोल बनाना शुरू करेंगे हमें मैदे का गोल लेना है दो चमच पानी डालके और आपको स्टफिंग भरके इस तरीके से रोल करते जाना ह और आप डब्बे में भरके भी इसे फ्रीज कर सकते समुसा भी बना सकते इसमें अभी आपको धीमी आज में तेल गरम करना है और तेल हमारा गरम होते के साथ धीमी आज में आप इसे फ्राय करेंगे तेज आज में ने बजबारिक आज में अच्छे से फ्राय करके लेंगे अच्छा कलर आने देंगे इसका ब्राउन और जब अच्छा कलर आ जाए तो आप इसे निकाल दीजिए देखे रूल हमारा कितना अच्छा बन के तैयर हुआ है आप खुद देख सकते हैं कितना अच्छा भी दिख रहा है और माशाला बहुत अच्छा भी बनाता क्रिस्पी बहुत ही है तो आज की रेसिपे आपको कैसे लगी जरूर बताईए मैं इसे आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ और जरूर जरूर ट्राइ कीजे वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजे मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजे और फिर अच्छे अच्छी रेसिपे के लिए मुझे जरूर कमेंट करके बताईए इंशालला फिर मिलूंगी एक नई रेसिपे